बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम मज़ेदार सी chicken tikki बनाएंगे। बहुत ही soft बनती हैं और बहुत ही आसानी से बनती हैं। तो चलें मज़ेदार सी chicken tikki को बनाना हम शुरू करते हैं। लेकिन उससे पहले आप मेरे चैनल को Subscribe करना और bellicon पे क्लिक करना मत भूलिएगा। आधा किलो chicken ली है boneless. Chicken को हमने chopper में ऐड कर देना है। एक अदद दरमियानी प्याज को बारीक चॉप करके उसके पानी को निकाल के फिर उसको chicken में ऐड करेंगे। अब इसमें ऐड करेंगे एक tbsp अदरक लहसुन का paste, हाफ़ टी स्पून पिसा हुआ ज़ीरा ऐड करेंगे। जायके के हिसाब से नमक जाएगा। हाफ़ टी स्पून पिसी हुई लाल मिर्च, हाफ़ टी स्पून पिसी हुई काली मिर्च, वन टीस्पून धनिया powder, half teaspoon garam Masala powder, one teaspoon chili flakes, तीन अदद चॉप की हुई हरी मिर्चें, तीन से चार tbsp हरा धनिया, एक अदद अंडा इसमें जाएगा। इसके साथ ही आधा कप bread crumbs इसमें शामिल होंगे और लास्ट में थ्री tbsp oil इसमें ऐड करेंगे। इन सब चीज़ों को ऐड करने के बाद अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे। Chicken tikki का मिक्सचर अच्छे से तैयार हो गया है। अब हाथों को oil से ग्रीस कर लेंगे। अब मिक्सचर में से थोड़ा सा पोर्शन लेके उसको टिक्की की शेप दे देंगे जी, इस तरह से। और इसी तरह आपने सारी टिक्कियाँ बना लेनी है। पैन में हमने दो से तीन tbsp oil ऐड किया है। अब इसमें हम chicken टिक्कियों को ऐड कर देंगे। फ्लेम आपने मीडियम टू लो रखनी है। Chicken tikki की साइड को हम चेंज करते रहेंगे ताकि ये जले नहीं। जब chicken tikki अच्छे से पक जाएगी और इस पर अच्छा सा कलर आ जाएगा तो हम इसको डिश आउट करेंगे। Chicken tikki बहुत अच्छे से पक गई है और इस पर बहुत खूबसूरत सा कलर आ गया है। तो अब हम इनको डिश आउट करते हैं। बहुत ही soft, बेहद जूसी और नहायत लजीज chicken tikki जो है वो तैयार है। आपने क्या करना है, आपने इन मज़ेदार chicken tikki को करना है ट्राई, मुझे करना है Comment। इसके साथ ही मेरे चैनल को Subscribe करना और bellicon पे क्लिक करना मत भूलिएगा। अल्लाह निगहबान।